कि नमस्कार दोस्तों मैं हूं मनविंदर और मेरे चैनल एंबी स्पीक्स पे आप सबी लोगों का बहुत बहुत स्वागत हैं दोस्तों आज जो मैं आपसे बात करने जा रहे हैं मेरी नजर में तीन चीज़े हैं एक तो यह कि राज़ीती कास्तर इतना गिर चुका है कि वहां किसी को कुछ भी कहने से पहले सूचा नहीं जाता दूसरा यह कि अगर कोई लड़की है महिला है उसको आप कुछ भी कह सकते हैं आपकी जुवान पर जैसे कोई लगाम लगाने वाला नहीं है और तीसरा यह कि लड़कीयां क्या नहीं कर सकते हैं लड़कीयां सब कुछ कर सकते हैं दोस्तों कॉंग्रेस की तरभ से स्मिरतीरानी की बेटी पर ये आरूअला लगाए है कि उनकी बेटी गोवा में फर्जी पर बाहर चला रही है। कॉंग्रेस का कहना है कि केंदरिय मंतरी की बेटी को ये लाइसेंस फर्जी तरीके से दिया गया है और इसकी जाज होनी चाहिए। साथ ही उन्होंने कॉंग्रेस की नेता सिर्थी राइन का इस्तिफा दौना है। मैंने आपसे तीन बाते कही थी, तो उसमें पहली बात तो यह है, बेटी की बात है, दूसरी बात बार चलाने की बात है, राजनीती की बात है, तो राजनीती का स्तर इतना नीचे गित चुका है, कि कोई भी बात वो किसी को कह रहे हैं, उससे पहले वो सोचते नहीं है, सबसे तो बुरा ही क्या है लेकिन उनका कहना है कि नहीं वो फर्जी लैसेंस पर बाहर चला रही है और एक और बात है इसमें वो स्मिती इरानी का इस दीवाद मांग रहे हैं क्योंकि वो बेटी है स्मिती इरानी की अच्छा यह जो नेता है स्मिती इरानी यह बीजेपी के फायर ब अप्स्ति नहीं है शायद इजी का बतला कॉंग्रेस के कुछ लोगों ने उनसे लेने की कोशिच किया है वह सारी बाते हैं लेकिन बैबले आपको ये बता दूं कि संधिती इरानी नहीं क्या कहा है उन्होंने उन नेताओं को आड़े हैं तो लेते हुँ कहा कि दो अधेर उम इज़ते कॉंग्रेस के परवक्ताओं ने आज हमला किया है उस लड़की का दोश्य है कि उसकी मा स्मृति इरानी कॉंग्रेस नेता सुनिया गांधी और राहूल गांधी के खिलाफ प्रेस कॉंफेर्स करती है यहां दोस्तों मैं आपको बता दूं कि वो मा बहुत इसके खिलाब बाकाइदा प्रेस कॉंफेर्स किया है आगे स्मृति रानी कहते है कि उस लड़की का दोश्य है कि उसकी मा ने 2014 में और 2019 में अमेटी से राहूल गांधी के खिलाफ चुनाव लड़ा और उन्हें हरा दिया हाला कि वो अपनी बात मीडिया से कहते हुए उनका गला भराया क्योंकि उनकी बेटी पे आरूप लगी थे उनका गला भराया जिस आटियाई और कागस का हवाला दिया गया है उन्होंने कहा कि उसमें उनकी बेटी का नाम नहीं है उन्होंने ये भी पूचा कि मेरी बेटी का नाम कहा है 18 साल की लड़की का दोश है कि उसकी म अमेठी में रहुल गाजी को प्राया कि अबर इतनी सी बात है और इस बात के लिए उस बच्ची को उस 18 साल की लड़की को इतना खरज किया केदरी मंद्री ने ये भी कहा कि उनकी वेटी पढ़ती है ना कि वो बार चलाती है मैंने शुरू में कहा था कि अगर वो बार भी चलाती है तो इसमें कौन सी गजब बात है लड़कें हर बिजनेस में काम करनी है तो वो बार भी चला सकती है लेकिन उन्होंने अपनी ये सफा प्रेस कॉंफरेंस में कॉंग्रेस के परवक्ता ने हस्त हुए जिस लड़की पे आक्टरमंड किया है वो साधारन लड़की है जो साधारन जीवन जी रही है वो लड़की मेरी है यानि कि वो लड़की सिमृती रानी की है 18 साल की है कॉलेंज में पढ़ती है और इसके बाद उन्होंने ये भी कहा कि 2024 के जो चुनाव होंगे उसमें वो राहूल गांधी को अमेटी से ही धूर चटाएंगे फिर से वो राहूल गांधी के सामने आएंगे जैसा कि मैंने आपको बताया कि कॉंग्रिस की तरफ से स्मृति रानी की बेटी पर यारूप लगाए है कि उनकी बेटी फर्जी लाइसंस पर बाहर चला रही है गोवे कॉंग्रेस का कहना है कि केंदरी मंतरी की बेटी को ये लाइसंस फरजी तरीके से दिया गया है अब लाइसंस फरजी तरीके से किस तरीके से दिया गया है इसका उनके पास कोई जबाब नहीं है लेकिन उन्होंने सिम्रित इरानी ने इसको कफी गंबिर्का से लिया है और उन तरीके के तीन सावाल मैंने शुरू में उठाए दे के राजनीति का स्तर इतना गिर चुका है इस तरीके की बाते होने लगी है और दूसरी बात यह है कि किसी भी लड़की पर आप कुछ भी कह दीजिए कुछ भी कह दीजिए जैसे आपका तो कुछ बिगड़े नहीं दो आप अपना और अपनों का ख्यार लगिए जैहिव जै भारत